नमस्टे अर संस्कती का जरोका पे मैंने पूरू वीडियों में आपको बताया था ना कि हिंदू धर्में जो विभाह संस्कार होता है अच्यांती महत्वपुर्ण धार्मिक और सामाजिक संस्कार माना जाता है जिसकी अंतरगत वर और वधु अगनी को साक्षी मान कर वचनों द्वारा जीवन भर के संबंध में बन जाते हैं पर हम में से बहुत कम लोगों को इनका अर्थ और सार पता होगा तो आज की वीडियो में मैं जो विवा में जो वचन दिये जाते हैं उनी वचनों के अर्थ और सार के बारे में डिटेल से बात करने जा रहे हूँ आज का वीडियो बहुती इंट्रेस्टिंग है साथी साथ ज्यान वर्धक भी है तो प्लीज वीडियो को आप पूरा देखिएगा प्रथम वचन में कन्या अपने भावी वर से कहती है कि यदि आप कभी भी तीर्थ यात्रा को जाओ तो मुझे भी अपने संग लेकर जाना कोई भी यग्य कर्म वरत उपवास अत्वा अन्य धर्म कारे आप करें तो आज की भाती ही मुझे अपने वाम अंग में अवश्य इस्थान दे यदि आपको मेरा ये कथन स्विकार है तो मैं आपके वामांग में आकर आपकी अरधांगनी बनना स्विकार करती हूँ कन्या वर से दूसरा वच्चन मांगती है कि जिस प्रकार आप अपने माता-पिता का सम्मान करते हैं उसी प्रकार मेरे माता-पिता का भी सम्मान करेंगे तथा कुटुम्ब की मर्यादा के अनुसार धर्मानुष्टान करते हुए इश्वर भक्त बने रहेंगे यदि आपको मेरा ये वच्चन स्विकार है तो मैं आपके वामांग में आकर आपके अर्धांगनी बनना स्विकार करूंगी तीसरे वच्चन में कन्या अपने भावी पती से कहती है कि आप मुझे ये वच्चन दे कि आप मेरी जीवन की तीनों अवस्ताओं अथार्त युवावस्ता, प्रोडावस्ता तथा व्रद्दावस्ता में मेरा पालन पोशन करेंगे, मेरी देखबाल करेंगे, तो ही मैं आपके वामांग में आकर आपकी पत्मी बनना स्वीकार करूंगी. कन्या चौथा वचन यह मांगती है कि अब तक आप घर परिवार की चिंता से पून तहा मुक्त थे, अब जबकि आप विवाबंदन में बंधने जा रहे हैं, तो भविश्य में हमारे परिवार की समस्त आवशक्ताओं की पूर्ती का दाइत्व आपकी कंधों पर है, यदि आ आप इस दाइत्वों को वेहन करने की प्रतिग्या करें, तो ही मैं आपके वामांग में आ सकती हूँ, पाचवे वच्चन में कन्या कहती है कि यदि आप घर के कारियों में लेन देन में अत्वा अन्य किसी भी कारण से धन खर्च करते हैं, तो उस समय यदि आप मेरी भी मं अंत्रना या सला लिया करें, तो मैं आपके वामांग में आकर आपकी पत्नी बनना स्विकार करती हूँ, ये वच्चन पूरी तरह से पत्नी के अधिकारों को दर्शाता है, पत्ती को पत्नी का सम्मान करते हुए, किसी भी घर के कारियों में उससे सला बाचीत करनी चाहिए ताकि पतनी को अपने अधिकार और सम्मान की संतुष्टी का आभास हो शश्टम वच्चन में कन्या कहती है कि यदि मैं अपनी सक्षियों अत्वा अन्य इस्त्रियों के साथ बैटी हूँ तब आप वहां सबके सम्मुक किसी भी कारण से मेरा अपमान नहीं करेंगे तथा आप जुआ अत्वा अन्य किसी भी प्रकार के दूर व्यसन से अपने आपको दूर रखेंगे तो ही मैं आपके वामांग में आना स्विकार करती हूँ साथवे अथार्थ अन्तिम वच्चन के रूप में कन्या यह वर मांगती है कि आप पराहिस्त्रियों को माता की समान समझेंगे और हम पती-पत्नी के आपसी प्रेम के मध्य किसी को भागिदार नहीं बनाएंगे यदि आप यह वच्चन मुझे दे तो ही मैं आपके वामांग में आना स्विकार कर आपकी पत्नी बना स्विकार करूंगी अगर हम एक सची हिंदू है और विवा को एक जनम का नहीं जनम जनमानतरों का रिष्टा मानते हैं तो अगनी के समक्ष दिये गए इन वच्चनों को हमें पूरी मन और पूरी श्रद्धा से निभाने का प्रयास करना चाहिए कई हिंदू महिलाओं को अपने अधिकारों के बारे में पता ही नहीं होता तो मुझे लगता है ये वीडियो उनमें जागरुकता लाएगी अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आती है तो आप भी शेयर कर सकते हैं जिस प्रकार की बारिश की छुटी-छुटी बूंदों का लगातार बरसना बड़ी-बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है उसी तरह हमारे द्वारा किये गए छुटी-छुटी प्रयास समाज में बहुत बड़ी जागरुकता ला सकते हैं परिवतन ला सकते हैं इसी सकारात्मक सोच और आशा के साथ मैं आज की वीडियो खत्म करती हूँ आप सभी का अपना अमुल्य समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए धन्यवाद